हेलो फ्रेंट्स स्वागता है आप सबका मेरे यूट्यूप चैनल जिसका नाम है विकास 3 1 टैक फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप वट्सप के फंट स्टाइल को कैसे चेंज कर सकते हैं जो भी आप वट्सप के जो भी कॉंटेक्ट्स बैल को भी ओन कर लें ताकि आपको मेरे आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन के उपर जैसा कि आप लोग देख सकते हैं तो वाटसप के फंड्स टाइल को चेंज करने के लिए आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना होगा सबसे पहले और एक अप्लिकेशन को यहाँ पे इंस्टोल करना होगा जिसका नाम है यहाँ पे आपको सर्च करना होगा funds for whatsapp इसको आपको search करना है और यहाँ पे सबसे उपर ही आ जाएगी funds keyboard इस पे click करना है और इसको अपने phone के अंदर install करना है मैंने install कर लिया है ठीक है इसको install करने के बाद अगर आपको यहाँ पे direct नहीं मिलती इसके downloads जो है 50 million downloads है आप देख सकते हैं 50 million plus है और 4.3 की rating है तो काफ़ी अच्छी app है इसको यहाँ पे open पे click करेंगे उसके बाद यहाँ पे next करेंगे यहाँ पे birthday पूछ रहा है तो generally आप कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे यह just formality है जैसे यहाँ पे कुछ भी डाल दीजी अभी get started पे click कर देंगे enable funds keyboard आपको इस keyboard को enable करना है तो इस पे click करेंगे उसके बाद आपको यह funds वाला keyboard यहाँ पे दिख जाएगा third number पे तो आपको इसके उपर click कर देना है उसके सामने जो है इसे enable करना है इसको okay कर देना है इसको भी okay कर देंगे ठीक है उसके बाद switch to funds है उसके बाद switch इस पे click करेंगे तो यहाँ से हमें पहला जो option है funds का इस पे click कर देना है उसके बाद okay कर देंगे यहाँ पे यह type something करने को कह रहा है keyboard ready है आप यहाँ पे कुछ भी type कर सकते हैं ठीक है यहाँ पे अलग-अलग funds आपके सामने हैं ठीक है यहाँ से icon आ जाएंगे आपके फिर से ABC पे आ जाएंगे नीचे normal है यहाँ ठीक है अलग-अलग language है यह देख सकते हैं यहाँ पे आप कुछ भी type करेंगे तो यह outline में आ रह दे रखें आप देख सकते हैं यहाँ small है ठीक है script है तो इसमें इस तरीके से दिखाई देगा उसके बाद यहाँ पे मैं आपको whatsapp में दिखा देता हूँ यह किस तरीके से work करेगा ठीक है तो back आ जाएंगे उसके बाद whatsapp पे चलेंगे तो whatsapp में जैसे आपको यहाँ पे chat म दिखा देता हूं आपको, hello ठीक है, ये इस तरीके से fnnt दिखाई देगा, इसमें करेंगे तो ये इस तरीके से दिखाई देगा इसमें ये थोड़ा italic हो जाता है उसके बाद यहाँ पे काफे सारे small caps है ठीक है इस तरीके से दिखाई देगा तो यहाँ पे काफी सारे funds हैं यह circle वाला है यहाँ पे कुछ भी लिखेंगे आप इस तरीके से यह circle में और आपको bold दिख जायेगा तो फ्रेंड्स आपने देखा कि आप किस तरीके से WhatsApp की funds styles को change कर सकते हैं और उसमें अलग-अलग तरह के funds styles को use कर सकते हैं अगर फिर भी वीडियो से related कोई भी question कोई भी query है आपके mind में तो आप मुझे नीचे comment section में comment करके पूस सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो पसंद आई हो तो इससे like ज़रूर करें और जादा से जादा share करें अब मिलते हैं next video में Thank you